Hi friends, good morning friends. विकलांग प्रमाण पत्र बनवाने के बाद आपके मन में आता होगा कि अब मुझे पेंशन के लिए अप्लाई करना है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में डिस्कस करूंगा कि फ्रेंड्स कैसे आप पेंशन के लिए अप्लाई करेंगे। शुरू से लास्ट तक का सारा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप पेंशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और किस तरीके से आपको पेंशन मिलेगी और कितनी पेंशन मिलने वाली है। और फ्रेंड्स, इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ फ्रेंड्स, इसके साथ साथ आपको जैसे ही आपका विकलांग प्रमाण पत्र बन जाएगा, यानी कि आपका यूडीआईडी कार्ड बन जाएगा, ऑफलाइन फ्रेंड्स अब वैलिड नहीं है, ये बात मैं बता चुका हूं आपको पिछली वीडियोस में। यानी कि आपके पास ऑफलाइन मतलब हाथ से लिखा हुआ जो विकलांग प्रमाण पत्र होता था फ्रेंड्स, वो अब वैलिड नहीं है। तो फ्रेंड्स, आपको विकलांग प्रमाण पत्र कौन सा बनवाना है, ऑनलाइन वाला विकलांग प्रमाण पत्र, मतलब फ्रेंड्स यूडीआईडी कार्ड आपका बन जाए उसके बाद ही आपको यह समझना है कि आपका विकलांग प्रमाण पत्र बन गया। और जब वो बन जाता है फ्रेंड्स, तो सबसे पहला आप काम करें कि आप उससे फ्री ट्रैवल कर सकते हैं, यानी कि आप सरकारी बसों में कहीं भी यात्रा कर सकते हैं। और दूसरी बात मैं बताऊं फ्रेंड्स, उसके बाद आप कर सकते हैं फ्रेंड्स पेंशन के लिए अप्लाई। पेंशन फ्रेंड्स उसके लिए अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप, यानी कि आप मोबाइल से भी अपलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको क्या करना है, अपने मोबाइल या लैपटॉप में आ जाना है। तो चलिए सब फ्रेंड्स मैं आपको अपने मोबाइल में आकर बताता हूँ। सबसे पहले वीडियो को आप फ्रेंड्स लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब फ्रेंड्स यदि आप handicapped pension के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो अपने मोबाइल या लैपटॉप में आकर फ्रेंड्स सिंपली आपको सर्च करना है। यहाँ पर आपको लिखना है फ्रेंड्स सर्च बार में विकलांग पेंशन। यहाँ पर जैसे ही आप लिखेंगे फ्रेंड्स विकलांग पेंशन लिख के आपको सर्च कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स विकलांग पेंशन लिख के आप सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद में यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, सर्च करने के बाद में सबसे फर्स्ट लिंक जो आपके सामने आएगा, देखिए मैं यूपी के लिए बात करने वाला हूँ। पहले देखिए divyang pension लिखा हुआ है यहाँ पर, आपको इस पर इस लिंक पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, देखिए सबसे पहले मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने फ्रेंड्स देखिए पोर्टल ओपन होकर आ गया। अब जब ये पोर्टल इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा, हो सकता है आपको ये समझ में ना आए। देखिए मैं काफ़ी इजी तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा। ओके, तो इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ मैं। देखिए सबसे पहले मैं इसको जूम करता हूँ, ऐसे जूम करूँगा मैं फ्रेंड्स तो आपको चीज़ें क्लियर दिखेंगी। आवेदन का प्रारूप, लॉगिन, दिव्यांग, जिला दिव्यांग जन सशक्तिकरण, उसके बाद देखिए ऑनलाइन आवेदन करने ये लिखा है, इस लिंक पर आपको इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, देखिए हमारे सामने कुछ और ऑप्शन आ गए है ना। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या लिखा है, दिव्यांग एंड लेप्रोसी पेंशन, दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग, है ना, ये लिखा हुआ है। यहाँ पर फॉर्म है, इस फॉर्म को हमें पूरी अच्छी तरीके से फिल कर लेना है। फिल करने से पहले थोड़े से हम डॉक्यूमेंट के बारे में बात कर लें। आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, आपके पास बैंक में पासबुक होनी चाहिए, क्योंकि पेंशन आपके बैंक अकाउंट में ही आएगी फ्रेंड्स। इसके साथ साथ फ्रेंड्स आपके पास आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, आपका नहीं तो आपके फादर का चल जाएगा। और इसके बाद फ्रेंड्स बात मैं करूं आपके पास होना चाहिए फ्रेंड्स आपका फ़ोटो आईडी, यानी कि आपकी फ़ोटो होनी चाहिए, डिसेबिलिटी प्रमाण पत्र होना चाहिए जो कम से कम चालीस परसेंट का हो। इतना सब कुछ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले देखिए फर्स्ट लिंक है जनपद, यहाँ से आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। जो भी डिस्ट्रिक्ट है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लें। जैसे आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आपको तहसील, उस डिस्ट्रिक्ट में जितनी भी तहसील है सारी ऑप्शन में आ जाएंगी फ्रेंड। यहाँ से तहसील करना है, उसके उससे पहले आपको सिलेक्ट करना है निवासी, यानी कि आप नगर में रहते हैं यानी कि शहर में रहते हैं तो नगरीय, और ग्रामीण यानी गांव में रहते हैं तो ग्रामीण, ठीक है, वो सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद अब आपको तहसील सेलेक्ट करनी है। उस ज़िले में जितनी तहसीलें ये आ गई, ठीक है, तो जो भी तहसील है वो आपको सिलेक्ट कर लेनी है। सिलेक्ट करने के बाद अब आपको ब्लॉक, यानी कि उस तहसील में जितने भी ब्लॉक हैं वो सारे यहाँ पर आ जाएंगे, जे जितने भी हों वो आप सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद में फ्रेंड्स ग्राम पंचायत आपको सिलेक्ट करनी है, जो भी आपकी ग्राम पंचायत है वो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं आप। ओके फ्रेंड्स, ग्राम पंचायत सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना विलेज सेलेक्ट करना है। विलेज सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद में फ्रेंड्स आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर क्या करना है, जेंडर सेलेक्ट करना है, लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर अपना नाम, जो भी आवेदक है उसका नाम, यानी कि जो भी हैंडीकैप्ड पर्सन है उसका यहाँ पर नाम लिखना है। नाम लिखने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। उसके बाद friends date of birth select करनी है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद में फ्रेंड्स कैटेगरी सेलेक्ट करनी है आपको, जो भी कैटेगरी है S C, O B C, S T, general, minority, जो भी है वो आप यहाँ से इस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अपने फादर का नेम, पूरा पता यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद इस जगह आपको अपना पूरा पता फिल करना है। पता फिल करने के बाद में इसको यहाँ पर देखिए बैंक का विवरण दिखा है, बैंक के विवरण पे आएंगे तो बैंक डिटेल देंगे सारी। सबसे पहले बैंक का नेम, जैसे इस पर क्लिक करेंगे सारी बैंक आ जाएंगी, जो भी आपकी बैंक है वहाँ पर फ्रेंड्स उसको सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए बैंक की शाखा का नाम, जो भी आपकी बैंक की शाखा एटा है तो एटा सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर ऑटोमेटिक यहाँ पर देखिए I F S C code आ गया। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपना खाता नंबर यानी कि अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर दोबारा से फिल करना है वही अकाउंट नंबर। उसके बाद में फ्रेंड्स देखिए सारी डिटेल ऑटोमेटिक ये ले लेता है। इसके बाद आपको अपनी आय का विवरण देना है, यानी कि घर की इनकम कितनी है फ्रेंड्स, आपकी इनकम कितनी है। तो फ्रेंड्स जो भी आय प्रमाण पत्र है उसका नंबर आपको यहाँ पर फिल कर देना है। इसमें फिल करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर तहसील द्वारा प्रदत्त आय प्रमाण पत्र क्रमांक यहाँ फिल करना है। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको फिल करना है तहसील द्वारा प्रदत्त आय प्रमाण पत्र की आवेदन संख्या यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर, एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर फिल करना है और उसका क्रमांक यहाँ फिल करना है, उस पर होता है सर्टिफिकेट पर। ओके, एक बार बनवा लेंगे तो आपको साफ साफ दिखेगा। उसके बाद आपको अपनी डिसेबिलिटी की डिटेल देनी है, यानी कि आप किस प्रकार के दिव्यांग हैं, सारी यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आ गई, जो भी आपकी है वो आप सिलेक्ट कर लें। और इनमें से कोई ऑप्शन नहीं है तो आप अदर पर ऐसे क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स दिव्यांगता का परसेंटेज यहाँ फिल करना है आपको। और फ्रेंड्स यहाँ पर फिल करना है आपको दिव्यांगता प्रमाण पत्र जो जो सर्टिफिकेट है उसका नंबर आपको फिल करना है। यहाँ पर आप यूडीआईडी का नंबर भी फिल कर सकते हैं। उसके बाद प्रमाण पत्र जो आपका जब से जारी हुआ, जब बना था, वो डेट आपको यहाँ से सिलेक्ट करनी है। ये कैलेंडर का आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके आ जाएगा। देखिए जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो ये सारी डिटेल आ गई, इस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद क्या यूनिक दिव्यांग, यानी कि क्या आपके पास यूडीआईडी कार्ड उपलब्ध है, है तो यस, नहीं है तो नो पे सिलेक्ट कर सकते हैं। ओके, जब यहाँ पर आप नंबर डालेंगे यूडीआईडी कार्ड नंबर, तो इसका मतलब क्या आपके पास है, अगर नहीं है तो जो हैंड रिटन वाला था ऑफलाइन वाला, उसका नंबर आप यहाँ पर डाल सकते हैं और यहाँ पर नहीं पे सिलेक्ट कर लें। उसके बाद में फ्रेंड्स देखिए डॉक्यूमेंट आपको सबसे पहले आपके पास अपलोड रंगीन पासपोर्ट आकार की फ़ोटो, इस बटन पर आपको क्लिक करके अपना फ़ोटो जो आपके मोबाइल में एक अपना क्लिक करके रख लें, यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है अपलोड आयु प्रमाण पत्र, यानी कि आपको अपनी इनकम वो सॉरी आयु प्रमाण पत्र बनाना है एज का, एज में आप अपना आधार कार्ड यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद ग्राम सभा प्रस्ताव रूरल एरिया का यहाँ पर आपको फिल करना है, यानी कि यहाँ पर आपको एक तरीके से कह सकते हैं आप अपने गांव से कोई प्रधान के द्वारा आपको क्या करना है, प्रधान के द्वारा एक लेटर पैड बनवा लेना, उसका फोटो क्लिक करके यहाँ पर अपलोड कर देना है। उसमें लिखा होगा फ्रेंड्स, प्रधान से लिखवाना है कि ये व्यक्ति दिव्यांग है या दिव्यांग नहीं है, जो भी है उनको सिर्फ इतना लिखना है कि वो आपके इस गांव के निवासी हैं, यानी कि प्रधान लिखेंगे ये व्यक्ति जो है ये इनके फादर नेम ये है, ये हमारे गांव के निवासी हैं और मैं इनको भली बात जानता हूँ, बस इतना करके उनके साइन हो जाएंगे और उसका फोटो क्लिक करके यहाँ पर आप अपलोड कर दें। उसके बाद दिव्यांग प्रमाण पत्र आपको अपलोड करना है, यानी कि जो आपका विकलांग सर्टिफिकेट है उसका फोटो क्लिक करके यहाँ पर अपलोड कर दें। ओके, अपलोड करने के बाद यहाँ पर एक जानने वाली चीज़ है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है document upload format maximum size in 200 KB, यानी कि जो फोटो का क्लिक करेंगे उसका साइज 200 केबी के आसपास ही होना चाहिए। इस और इसका फ्रेंड्स देखिए 20 केबी के आसपास होना चाहिए जो आपका फोटोग्राफ होगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको इस टिक पर क्लिक कर देना है, यानी कि इसका मतलब होता है कि आपने जो भी डिटेल फिल किया है वो सभी आपने होशो हवास में किया है। और दूसरी बात, कोई भी अगर इनकरेक्ट होती है इन्फॉर्मेशन तो आपका जो आवेदन है वो निरस्त कर दिया जाए। ओके, इस पर टिक करने के बाद देखिए इस तरीके से टिक करेंगे। उसके बाद जो ये कैप्चा कोड है वो आपको यहाँ पर फिल करना है। फिल करने के बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। सबमिट वाले बटन पर क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स आप क्या कर सकते हैं, इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद में अब देखिए अगर आपको पेंशन चाहिए तो अब जो प्रोसेस मैं बताने वाला हूँ काफ़ी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। इस ये एप्लीकेशन का जो फ़ोटो है वो प्रिंट करवा लें आप।
ओके, इसका पीडीएफ में प्रिंट करवा लें। प्रिंट करवाने के बाद जो फोटो स्टेट है ये, और जितने भी इसमें डॉक्यूमेंट आपने लगाए हैं सारे डॉक्यूमेंट विद आपके फोटोग्राफ के सारे डॉक्यूमेंट आप उनकी फोटोकॉपी करवा लें। करवाने के बाद आपको अपने ज़िले के समाज कल्याण विभाग में जाना है। समाज कल्याण विभाग में जो आपका विकलांग ऑफिस होता है, विकलांग विभाग का ऑफिस होता है, वहाँ पर फ्रेंड्स इनको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद वहाँ से आपको रिसिप्ट ले लेनी है कि आपने ये डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिए। उसके बाद आपका काम खत्म, आपको कुछ भी नहीं करना है, सारा वेरिफिकेशन होगा। वेरिफिकेशन होने के कुछ समय के बाद ऑटोमेटिक आपके बैंक अकाउंट में पेंशन आना शुरू हो जाएगी। फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है। वीडियो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ नई फ्रेश इन्फॉर्मेशन नए फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।